Hello guys, I am Dharmendra, आप देख रहे हैं चैनल UREXAM GOLI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग जान गए होंगे कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF tradesman 2020 exam के बारे में। दोस्तों को पता होगा CISF की जो ऑफलाइन वैकेंसी निकली थी, इसका आप लोगों ने फॉर्म डाला, इसका आप लोगों का फिजिकल हो चुका है और तो और इसका टेस्ट भी हो चुका है। अब नेक्स्ट आता है क्या इसका लिखित एग्जाम या रिटन एग्जाम, जिसका कैंडिडेट को बेसब्री से इंतजार है कि आखिरकार इसका एग्जाम कब कंडक्ट होगा। फ्रेंड्स मेरे पास लगातार आए दिन कमेंट्स आते रहते हैं कि सर प्लीज़ CISF रिलेटेड कोई अपडेट आए तो बताइएगा, हम लोगों का एग्जाम कब है कब नहीं है। तो दोस्तों हाल ही में ऑफिशियल अपडेट निकल के आ रही है जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। लेकिन फ्रेंड्स इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें और साइड में आपको दिख रहा होगा क्या बेल आइकन या घंटी का निशान, दोस्तों इसको भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और फ्रेंड्स वीडियो आती ही पसंद तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें। ओके, चलिए बढ़ते हैं आगे और जानते हैं आखिरकार क्या ऑफिशियल अपडेट आई है, आखिरकार क्या न्यूज़ आप लोगों को मिलने वाली है। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो डियर फ्रेंड्स जैसे ही आप इसकी ऑफिशियल साइट पे आएंगे CISF की, तो आपको यहाँ पर एक नोटिस बोर्ड दिख रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर नोटिस बोर्ड में एक नया नोटिस दिख रहा होगा जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या बोला है, schedule date of written examination for the post of constable tradesman 2019। दोस्तों हमको इस पर क्लिक करना है, चलिए करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही हमने इस पर क्लिक किया तो हम हमारे समक्ष एक नोटिस आता है जो कि आप रीड कर सकते हैं। चलिए करते हैं रीड। तो चलिए डियर फ्रेंड्स इसको रीड करते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, मतलब जो CISF होता है गृह मंत्रालय की ओर से यहाँ पर नोटिस, यहाँ पर भर्ती अनुभाग जी एड्रेस वगैरह दिया है। चलिए हमको इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर आप रीड करेंगे, सब्जेक्ट में लिखा है requirement of constable tradesman 2019 conduct of written examination की रिगार्डिंग, मतलब कि आपका जो रिटन एग्जाम कंडक्ट होना है CISF का, उसके संबंध में यहाँ पर नोटिस जारी किया गया है। आगे आप पढ़ेंगे तो देखने को मिलेगा क्या, यहाँ पे बोला है kindly refer to this directed, यहाँ पे बोला है आई ओ एन नंबर जो दिया है ग्यारह उनसठ डेटेड अठारह तीन दो हज़ार बीस एंड नंबर चौदह तिरपन डेटेड अट्ठाईस पाँच दो हज़ार बीस on the above subject. Second point आप रीड करेंगे तो आपको पता चलेगा क्या बोला है। It is intimated that the date for conduct of written examination for the post of Constable Tradesman 2019 which is scheduled on 6/9/2020, यहाँ पे बोला है संडे is postponed till, यहाँ पे बोला है क्या restoration of यहाँ पर normalcy, improvement of ground situation due to क्या outbreak of novel corona virus COVID nineteen in the country. यहाँ पे नेक्स्ट बोला है therefore it is requested to flash the same of CISF website immediately for information of the candidate please. तो दोस्तों यहाँ पर इसका सार निकलता है क्या कि आपकी जो डेट दी गई थी, आप जैसे कि देख पाएंगे आपकी जो डेट दी गई थी एग्जाम की, इसको भी पोस्टपोन कर दिया गया है और अनिश्चितकालीन, जी दोस्तों अनिश्चितकालीन आपकी जो एग्जाम डेट है इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि आपका एग्जाम इस डेट में होगा, क्योंकि आपको पता होगा हमारी कंट्री या फिर ऑल ओवर वर्ल्ड, पूरे विश्व में नोवल कोरोना वायरस ने अपना कहर मचाया हुआ है। तो दोस्तों इसी के चलते यहाँ पर ऐसा डिसीजन लिया गया है। जब तक इसका आउटब्रेक नहीं होता, मतलब कि सिचुएशन बिल्कुल हमारे अनुसार नहीं होती, मतलब कि इसका प्रभाव कम नहीं होता, कोई इसका इलाज नहीं आ रहा है, जब तक के लिए शायद आप लोगों का एग्ज़ाम ना हो। मे बी आपका दो से तीन महीने बड़े आराम से लग जाएगा। इसका जैसे ही कोई सॉल्यूशन निकल रहा है, ऐसी सिचुएशन बन रही है कि हाँ आप एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकते हैं, तो बिल्कुल हमारा एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। लेकिन फ़िलहाल में अभी एग्ज़ाम कंडक्ट होना मुमकिन नहीं है, ऐसा ऑफिशियल अपडेट आ चुका है। और जो भी इसकी लेटेस्ट अपडेट आती है, यहाँ पे बोला गया है कि यहाँ पर जो न्यूज़ फ्लैश होगी आप उसको देखते रहें ऑफिशियल वेबसाइट पर इमीडिएटली। फ्रेंड्स बस यही सिर्फ इन्फॉर्मेशन थी। आपकी जो डेट है वो निश्चित तो नहीं की गई है, बट अभी फ़िलहाल में टाल दी गई है। जैसे कोई न्यू अपडेट आएगी मैं फिर से आपको वीडियो बना के प्रोवाइड कराऊंगा। तब तक के लिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, क्या चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करते जाएं। ओके, लेते हैं आपसे विदा। Take care, love you all. जय हिंद, जय भारत।